हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज एक खास Paragraph को हम लोग English में ट्रांसलेट करने जा रहे हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो काफी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, कृपया इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। और दोस्तों मैं आप लोगों को एक एक रूल बताऊंगा, आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी। So friends, without wasting much time, let's get started now and please watch the video till the very end and don't try to skip the video. जीवन का ताज और गौरव चरित्र होता है। तो दोस्तों ताज को English में क्राउन कहते हैं। ताज, सरताज, मुकुट और गौरव, गरिमा, इसे English में ग्लोरी कहा जाता है। चरित्र यानी कि कैरेक्टर। तो यहां पर है जीवन का ताज और गौरव चरित्र होता है। तो यहां पर लिखेंगे the crown and glory of life यानी जीवन का, is character. The crown and glory of life is character. यह मनुष्य की सबसे उत्तम संपत्ति है। तो दोस्तों सबसे उत्तम यानी सबसे अच्छा, the best, तो यहां पर लिखेंगे it is the best wealth of a person. या फिर दोस्तों आप यह भी लिख सकते हैं सेंटेंस के सेंस के आधार पर, it is the noblest profession of a person. आप चाहें तो यहां पर मैन का भी यूज कर सकते हैं, of a man. It is the best wealth of a person या फिर it is the noblest profession of a person. चरित्र खो गया तो सब कुछ चला गया। मान लीजिए दोस्तों यहां पर यदि छिपा हुआ है, यदि चरित्र खो गया तो सब कुछ चला गया। तो दोस्तों यहां पर लिखेंगे इफ कैरेक्टर इज लॉस्ट, तो सब कुछ चला गया, इसके लिए कोमा दे देंगे, एवरीथिंग is gone. If character is lost everything is gone. इससे मनुष्य के मान सम्मान में वृद्धि होती है। तो यहां पर लिखेंगे it adds to the prestige and honour, और यहां पर मनुष्य के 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 लिए ऑफ लिखेंगे, of the man. It adds to the prestige and honour of the man. दोस्तों ऐड टू का यूज बहुत ही ज्यादा होता है, इसके बाद हमेशा टू ही लगाते हैं। जैसे हम लोग अपना ज्ञान बढ़ाते हैं, we add to our knowledge. You can add to your knowledge by working hard, by studying hard, यानी कड़ी मेहनत करके या अध्ययन करके आप अपने नॉलेज को बढ़ा सकते हैं। जैसे मान लीजिए you can add to your beauty by doing exercise, यानी कि एक्सरसाइज करके आप अपनी खूबसूरती को बढ़ा सकते हैं। You can add to your beauty by doing exercise. पारिवारिक जीवन किसी भी व्यक्ति के चरित्र का निर्धारण करने वाला आधार होता है। तो दोस्तों निर्धारण करने वाला आधार, इसे आप शेपिंग ग्राउंड भी कह सकते हैं, शेपिंग ग्राउंड। और पारिवारिक जीवन यानी कि फैमिली लाइफ, तो यहां पर लिखेंगे family life is the shaping ground, यानी कि फैमिली लाइफ शेपिंग ग्राउंड होता है किस चीज का, किसी भी व्यक्ति के चरित्र का। ऑफ किसी भी व्यक्ति यानी कि एनीबडी, और के के लिए यहां पर अपस्ट्रोफी कोमा एस का यूज कर देंगे, एनीबडीज कैरेक्टर।
Family life is the shaping ground of anybody's character. बेशक सामाजिक परिवेश भी मनुष्य के चरित्र निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। बेशक यानी कि ऑफ कोर्स, सामाजिक परिवेश यानी कि सोशल सराउंडिंग्स भी भूमिका निभाता है। Also play a very important part, या फिर आप रोल भी लिख सकते हैं। किस चीज में? मनुष्य के चरित्र निर्माण में। तो यहां पर लिखेंगे मे के लिए in, in the making of, और यहां पर है मनुष्य के चरित्र, man's character. Of course social surroundings also play a very important part in the making of man's character. एक बच्चा अपने माता-पिता, शिक्षक और समाज में सम्मान पाने वाले अन्य व्यक्तियों से नैतिकता सीखता है। नैतिकता, इसके लिए आप एथिकल वैल्यूज लिख सकते हैं, एथिकल वैल्यूज या फिर मोरल वैल्यूज। सबसे पहले लिखेंगे एक बच्चा नैतिकता सीखता है, a child learns ethical values अपने माता-पिता, शिक्षक और समाज में सम्मान पाने वाले अन्य व्यक्तियों से। तो से के लिए फ्रोम लिख देंगे, from his parents, teachers and अन्य व्यक्तियों, अदर पर्सन्स, समाज में सम्मान पाने वाले, यहां पर आप हु का यूज कर सकते हैं, हु कमांड, या फिर आप गेट का भी यूज कर सकते हैं, गेट रिस्पेक्ट्स समाज में, इन सोसाइटी।
A child learns ethical values from his parents, teachers and other persons who command respects in society. चरित्र धन से अधिक मूल्यवान होता है। तो यहां पर लिखेंगे character is more valuable than wealth. Character is more valuable than wealth. धन एक बार चला गया तो वापस कमाया जा सकता है, लेकिन यदि एक बार चरित्र में दाग लग गया तो इसे मिटाना बहुत कठिन होता है। तो यहां पर लिखेंगे वंस मनी इज स्पेंट और गोन, तो वापस कमाया जा सकता है। इट कैन बी री-अर्न्ड और रीगेन्ड। लेकिन यदि एक बार चरित्र में दाग लग गया, बट वंस आवर कैरेक्टर, यानी कि एक तरह से हमारा चरित्र दाग लग गया, यानी कि इज स्टेन्ड या फिर इज ब्लेमिश्ड, तो इसे मिटाना बहुत कठिन होता है। Then it is very difficult to erase, और यहां पर आप इट भी यूज कर सकते हैं, erase it. Once money is gone it can be regained, but once our character is stained then it is very difficult to erase it. आप चाहें तो यहां पर बिकम्स का भी यूज कर सकते हैं। Then it becomes very difficult to erase it. आप चाहें तो कैन का भी यूज कर सकते हैं। यहां पर एक कॉमा देने के बाद लिख सकते हैं इट कैन नॉट बी इरेज्ड, तो इसे मिटाया नहीं जा सकता है। हम सेंस के आधार पर इस प्रकार से भी बोल सकते हैं, once money is gone it can be earned back, but once our character is stained it can not be erased. चरित्रवान व्यक्ति अपने कर्तव्य के प्रति समर्पित होता है। तो यहां पर लिखेंगे अ मैन ऑफ कैरेक्टर, यानी कि चरित्रवान व्यक्ति अपने कर्तव्य के प्रति समर्पित होता है, इज डिवोटेड। और इसके बाद हमेशा ही टू यूज करते हैं, devoted to his duty. A man of character is devoted to his duty. और दोस्तों आप लोगों के लिए एक सेंटेंस है, एक मेहनती छात्र या विद्यार्थी अपने पढ़ाई के प्रति समर्पित होता है। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वह कर्तव्य परायण और सत्यवादी होता है, तो यहां पर लिखेंगे he is dutiful and truthful. He is dutiful and truthful. मनुष्य की प्रशंसा उनके अच्छे और नैतिक कार्यों के लिए की जाती है। तो दोस्तों यह पैसिव वॉइस में है। जैसे मान लीजिए मुझे पढ़ाया जाता है, I am taught. मान लीजिए पेड़ों को पानी दी जाती है, ट्रीज आर वाटर्ड, यानी कि am is are plus verb three. उसी प्रकार अ मैन इज प्रेज्ड, उनके अच्छे और नैतिक कार्यों के लिए, for his good and moral actions. आप चाहें तो डीड्स का भी यूज कर सकते हैं, for his good deeds and moral actions, आप इस प्रकार से भी लिख सकते हैं। A man is praised for his good and moral actions. बुराई करने वाला समाज में तिरस्कार, घृणा और अनादर अर्जित करता है। बुराई करने वाला, इसे लिखेंगे an evil doer, an evil doer. और यहां पर वर्ब है अर्जित करता है, यानी कि अर्न्स। दोस्तों यहां से यहां तक नाउन की तरह काम करता है, तो आप इसे नाउन फ्रेज भी कह सकते हैं। एन इवल डूअर अर्न्स, क्या क्या अर्न करता है? तिरस्कार यानी कि कंटेम्प्ट, घृणा यानी कि हेटरेड और अनादर एंड डिसरिस्पेक्ट।
समाज में, in society. An evil doer earns contempt, hatred and disrespect in society. हमें अपने चरित्र को हमेशा अच्छा रखना चाहिए, तो यहाँ पर चाहिए यानी कि should, we should always keep our character. यहाँ पर अच्छा के लिए आप साउंड का यूज कर सकते हैं और चाहे तो सिंपल वर्ड गुड का भी यूज कर सकते हैं। We should always keep our character sound. Sound का भी अलग-अलग तरीके से यूज होता है। जैसे आप अच्छा नींद लेते हैं तो उसे आप साउंड स्लीप कह सकते हैं, और कोई आइडिया अच्छा लगता है तो आप कहते हैं इट साउंड्स गुड। जैसे कोई आपसे कहे नाउ लेट्स प्ले क्रिकेट, तो आप कहेंगे ओ इट साउंड्स गुड। खासतौर पर एक शिक्षक को चरित्रवान होना ही चाहिए क्योंकि वे स्टूडेंट्स के रोल मॉडल होते हैं। तो खास तौर पर यहाँ पर आप पर्टिकुलरली यूज कर सकते हैं या फिर आप स्पेशली यूज कर सकते हैं। एक शिक्षक, a teacher must be a man of character. Particularly, a teacher must be a man of character because he is a role model. यहाँ पर फॉर यूज करना बेटर रहेगा, यानी कि एक तरह से स्टूडेंट्स के लिए, for the students. Particularly, a teacher must be a man of character because he is a role model for the students. I hope friends कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों, आने वाले वीडियोज और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होंगे, तो आप लोग सभी मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और इससे पहले मैंने जितने भी वीडियोज बनाए हैं सभी वीडियोज को जरूर देखिए। All right friends, thanks for watching, have a great day.